Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज बच्चों का छुट्टी है, हस्बैंड घर पे नहीं है, तो बच्चे के लिए मैं बना रही हूँ पूरी और उसके साथ मैं बना रही हूँ चने। पूरी के लिए ये पूरी येलो दिख रहा है आपको क्योंकि मैं मस्टर्ड ऑयल से बना रही हूँ। रिफाइंड ऑयल था नहीं घर पे तो मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है, इसलिए थोड़ा सा येलो है। मस्टर्ड ऑयल को अगर पूरी बनाना है तो आप नीम का लीफ यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद आप पूरी बना सकते हैं। नहीं होने से पहला पूरी येलो हो जाएगा, उसके बाद से धीरे धीरे लाइट कलर बनते रहेगा। तो मैंने पूरी और चना बना लिया। अभी दोपहर का मैं खाना बना रही हूँ। अभी बज रहा है साढ़े दस। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ले लिया, वो भी मस्टर्ड ऑयल था, बेली ऐड किया और बहुत सारा ऑनियन। मैंने दो बड़े बड़े ऑनियन को फाइनली स्लाइस कर लिया और इसको अच्छी तरीके से हम लोग भून लेंगे। इसमें मैंने बहुत सारा आप देख सकते हो गार्लिक मीन्स लहसुन यूज़ किया, ये भी छिलका निकाल के बड़े बड़े लहसुन का मैंने सिंगल सिंगल पीसेस में छिलका निकाल दिया और फिर इसमें मैंने ऐड कर दिया। ये जो मैं रेसिपी बना रही हूँ ये लहसुन डालने से अच्छा लगता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो आप मत देना। फिर एक मैंने पेस्ट बना के रखा है, रेड चिल्ली पेस्ट, और इसमें है जिंजर गार्लिक का पेस्ट और चिली, बस उतना ही। और मैंने कुछ नहीं ऐड किया, ना जीरा ना धनिया पाउडर, कुछ भी नहीं ऐड किया। इस मसाला को मैं अभी ऐड कर दूंगी और इसको कम से कम पाँच मिनट तक भूनना है। मैंने अभी हल्दी यूज़ किया और बाद आपको कंटिन्यू भूनना पड़ेगा इसको, उससे ऑयल निकलना चाहिए। अच्छी तरीके से ऑयल जब निकल जाए तब आप चिकन ऐड कर देना। मैंने चिकन को पहले से वॉश करके रख दिया, आप देख सकते हो, और फिर अच्छी तरीके से मैंने निचोड़ के इसको डाल दिया। अभी इसको भूनना है। पहले जब आप भूनेंगे हाई फ्लेम में पाँच मिनट के लिए आपको हाई फ्लेम में कवर करके भूनना है। फिर उससे धीरे-धीरे पानी निकलेगा, उसके बाद हम लोग चिकन को लो फ्लेम में कुक करेंगे। आप देख सकते हो पानी निकल रहा है चिकन से, आपको कोई एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं। फिर से आप कवर कर देना है और फ्लेम लो कर देना है। फिर आप इसको कुक करना है, ज़्यादा नहीं, आपको कम से कम और पाँच मिनट तक उसको अच्छी तरीके से कुकिंग करना है। आप देख सकते हो इतना अच्छा इसका कलर आया है और साइड से ऑयल भी निकल रहा है, उसका मतलब आपका चिकन अच्छी तरीके से कुक हो रहा है। इसमें अभी मैंने गरम मसाला ऐड कर दिया और दूसरे चूल्हे में मैंने आलू को फ्राई करके रख दिया हाई फ्लेम में। और फिर आप देख सकते हो आलू ऑलरेडी फ्राई किया हुआ है और यहाँ चिकन ऑलरेडी ऑयल निकल रहा है। तो आप ऐसे भी आप खा सकते हो, मगर आलू कच्चा है, इसलिए आप आलू डालने से आपको थोड़ा सा कुक करना पड़ेगा। इस चिकन में कोई पानी वगैरह नहीं डालना है आपको। तो मैंने आलू फ्राई किया हुआ, वो मैंने ऐड कर दिया। इसको अच्छी तरीके से हम लोग भून लेंगे दो से तीन मिनट तक। फिर इमीडिएटली हम कुकर में डाल देंगे। कुकर में आपको डालना है, उसको सीटी नहीं लगाना है, सिर्फ साउंड करना चाहिए। जैसे सीटी लगाए वैसे साउंड आना चाहिए। इमीडिएटली आपको प्रेशर कुकर को ऑफ कर देना है। आपसे ही हवा जाने देना है, उसके बाद ही खोलना है। कोई ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं खोलना है कुकर को। अगर आप ज़ोर ज़बरदस्ती से खोलोगे तो ये चिकन दिखने में उतना अच्छा नहीं लगेगा और ऊपर से ऑयल भी नहीं तैरेगा। अब देखो कितना अच्छे से तैर रहा है ऑयल और मैंने कोई पानी वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं किया। तो ये Chicken Curry मैं ज़्यादातर मैं बनाती हूँ क्योंकि मसाला बहुत ही कम डालती हूँ, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग वीकली कम से कम तीन बार तो चिकन खा ही लेते, तीन से चार बार। तो इसलिए हम लोग बहुत ज़्यादा मसाला ऐड नहीं करते। तो आप भी ट्राई करो, खाते रहो। अगर अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। ऐसे ही मेरी वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं। ये Chicken Curry आप रोटी से खा सकते हो या पूरी के साथ भी अच्छा लगता है। अगर आप राइस खाने वाले हो तो वाइट राइस के साथ खा के देखना।